जंजन की आवाज जियन भारत में आपका बहुती स्वागत है और जी हाँ जारकन की बेटिया ये सारी टोपो बेहने जो है ये USA गई है और USA जाकर ये छे लड़किया है जो USA गई है और होकी के गुर सिखे है USA गई वहाँ पर पहली बार ये सब विमान में बैठी है और प्ले मैं बहुत सभाग्यवान हूँ जो अमेरिका देख पाई और वहां हमको सबसे अच्छा लगा कि अंजाने लोग भी है हेलो करते हैं गले मिलाते हैं और अच्छा से बात करते हैं और दूशी बत वहां सब कोई हस करी रहते हैं एनी टाइम इसमाइल फेस हमको ये सबसे अच वापस तब से मैं कोशिश करती हूं कि थोड़ा इसमाइल से बात करूं और मेरा प्रयास अभी जारी है और मैं कर भी पा रही हूं कि भले हमको लोग पागल बोले या कुछ भी बोले हमको उसे फरक नहीं पड़ता है मैं किसी को भी देखती हूं हसते मुस्कुराते रहती ह हूं और मैं दूसरों को भी सिखाना चाहती हूं कि वे भी एक दूसरे को देखके भले जान पहचान हो या अंजान हो एक दूसरे को देखके हसे मुस्कुराए और थोड़ी सी है हलो बात कर दे और मैं इंडियान में होता है ना कि जिसको जानते हैं उसको भी कभी कभी अंदेखा करके चल जाते हैं कि इसको तो कहें बोलेंगे है हलो यह तो ऐसे है वैसे है आईसे नहीं वहां सब कोई है हलो करते थे और खाने पीने के लिए भी अच्छा सुईधाएं थी रहने के लिए सब कुछ के लिए और वहां पे ह हम लोग तो अन्हेक्स मिला कर बात करने के लिए भी सीखेैं नहीं हो पा रहा था कि कि किसी को हम लग आख से ARM मिला के बात कर करें जब भी आख मिला के बात करने की कोसिस करते दर लगता था ऑर जो कहने वाले थे रहते थे वो भी भूल जाते थे पर आज कर थोड़ा confidence बढ़ गया किसी को भी आख से आख मिला के बात कर सकते हैं जबाब दे सकते हैं और मैं वहां से जितना कुछ भी सिख के आई हूँ मैं अपने दोस्तों को गाओं में जो लड़कियां रहती हैं भले पढ़ाई कर रहे है माईशन नई कार्येगर में हैं वो लोग मैं सिखाने की प्रयास कर रही हून और यह मेरा प्रयास जारी रहेगा और यह प्रयास को मैं सफल भी करूं मैं जब यूएस जाने से पहले बहुँ सोच रही थी कि कैसे लगेगा वहां जाने पर और जब हम पहलीवार प्लाइट तो हमें कैसे लगेगा फिर इस तारी को यहां से जब जा रहे थे फर्स्ट बार आचे एरपॉर्ट पे गए जहास को देखे देखने के बाद बहुत खुशी मिला कि इतना बड़ा होता है इस पर चड़ेंगे तो हमें कैसे लगेगा बस चड़े फिर उसके बार में जब उड अच्छा लगा कि हाँ अब तो अच्छा लग रहा है कि हम नीचे उतर गए बहुत ज़्यादा डर लग रहा था फिर उसके पर यूएस पहुचे तो हमारी जो हेड कोच थी वह हमें लेने के लिए थी रिसिप करने के लिए तो हमें उससे मिलके बहुत खुछी मिला ओ आते ही हम लोग को लगाई तो ऐसे लगा कि हम लोग अपने गार्जियन से मिले ममी पापा ओपा है जो लोगहें लगने फिर ऑफिर घठ केलने गए लग से वशिंटन में रुके पिर हमारे जो तिन यानी कि भारत की लड़की यह वह लोग गए थे उनकी से अच्छा लगा, वो लोग हमें सीख दी कि आगे बढ़ना चाहिए, अपना हिमत को कभी नकारना नहीं चाहिए, जो अपना लक्षे वहां तक पोचना चाहिए, वहां पर हम लोग बहुत सारा गेम खेले, मेज खेले, फिर पढ़ाई, इंग्लिस क्लास हुई, फिर इंग्लिस क्लास के बाद हम लोग का जो सेल्फ डिफेंस का भी क्लास होता था, पबलिक स्पीकिंग का क्लास होता था, सब कुछ हम लोग को बहुत अच्छा से सिखाया गया, वहां का सब भी कुछ हम को बहुत अच्छा लगा, और मुझे खुसी मिली कि हम उतना धूर गए, और वहां साफ तर पर कहते हुए सुना कि पहली बार जब विमान को देखी तो वो डर गई थी यूएस से जाकर बहुत कुछ नया कुछ देखने को मिला है वहाँ पे कुछ लड़िया पी दी जो इंडिया की रहने वाली थी बहुत प्रेडित किया है बहुत कॉंफिडेंस सर्जित किया आँख में आँख डालने का अब बात करने का सहस भी हो रहा है आई हो गवर्मेंट पे इनके लिए कुछ ऐसा करें जिससे हमारे जो राजिक की बेटिया है होकी में विदेश विदेश जाकर अपना नाम फैरा इन्होंने साफ तर पर कहा है कि गवर्मेंट का सपोर्ट चाह करेंगी कि खेलने के लिए प्रसिक्षक गेंद्र होना भी जरूरी है असी तमाम खबरों के लिए आप देख तेरे एजियान भारत धन्यवाद अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले